तो स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए 10th का maths का एग्जाम हो चुका है, 12th का आगे होना है, तो यहाँ पर कुछ कॉमन डाउट सामने आ रहे थे, वही मैं आपको बता देता हूँ, जिससे कि maths जैसा सब्जेक्ट आपको एग्जाम में परेशान ना कर पाए। देखिए ऐसा कई बार होता है कि क्वेश्चन पेपर में कुछ क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जो कि हम करते तो पूरे सही हैं, बट एंड में उसका आंसर सही नहीं आता है। तो क्या ऐसे में हमें उस क्वेश्चन के नंबर दिए जाएंगे, और अगर काटे जाएंगे तो कितने मार्क्स हमारे वहाँ पर काटे जाते हैं, क्योंकि हमारी मेथड सही होती है, पूरी स्टेप्स हमने की होती हैं, फॉर्मूले हमने सही यूज़ किए होते हैं, तो ऐसे में क्या वाकई मार्किंग होती है या फिर नहीं होती है? क्योंकि आप पढ़ाई कर रहे हैं MP board से, अगर आप सीबीएसई बोर्ड से कंपेयर करें, वहाँ पर अगर आपके क्वेश्चन का आंसर नहीं आया तो वहाँ पर आपको मार्क्स नहीं दिए जाते हैं। तो वही सारी चीज़ें अपन आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे और मैं आपको कुछ टिप्स भी दे दूंगा जो कि आपके आगे maths के एग्जाम में काम आएंगी। वैसे तो 10th के ग्रुप में मैंने ये सारी चीज़ें फॉरवर्ड की थी, उस टाइम पर मैं वीडियो कवर नहीं कर पाया था, बट फिर भी आप ये देख सकते हैं कि आपने इनमें से क्या-क्या चीज़ें फॉलो की हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, इन बातों का आपको maths के एग्जाम में खास ध्यान रखना है। अब देखिए आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा, आप स्टार्टिंग करोगे ऑब्जेक्टिव से। कुछ ऑब्जेक्टिव वहाँ पर ऐसे भी आएंगे जहाँ पर आप फंस जाओगे बीच में, उनके आंसर आपको नहीं पता रहेंगे या फिर आपको नहीं पता रहेगा कि इसका आंसर कैसे आएगा, तो उनको आपको स्पेस छोड़ के आगे के क्वेश्चन पर स्किप कर जाना है। ऐसा नहीं है कि आप ऑब्जेक्टिव पर ज़्यादा टाइम दे रहे हो, क्योंकि maths के ऑब्जेक्टिव में कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि कोई बड़ा क्वेश्चन भी दे दें, उसका आंसर छोटा सा होता है, बट आपको एक दो पेज भरने पड़ेंगे तब उसका आंसर आएगा। ऐसे ही आपको उन क्वेश्चन में करने हैं जहाँ पर आप बीच में अटक जाओगे। जैसा कोई भी क्वेश्चन देख के आप ये सोचोगे कि ये क्वेश्चन तो मुझसे बन जाएगा, बट आप जब उस क्वेश्चन को करोगे तो बीच में कोई ना कोई स्टेप आपकी अटक जाएगी। अगर वहाँ पर ऐसा होता है किसी भी क्वेश्चन में तो आपको इंस्टेंट वो जगह वहाँ पर छोड़ देनी है, उसी क्वेश्चन पर ज़्यादा टाइम खराब नहीं करना है, क्योंकि आगे maths के क्वेश्चन में और भी बड़े-बड़े क्वेश्चन हैं ज़्यादा वेटेज के, वो आपके छूट सकते हैं अगर आप इन छोटे-छोटे क्वेश्चन पर ज़्यादा टाइम खराब करोगे तो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आपको ज़्यादा काटा-पीटी नहीं करनी है। अब देखिए maths का एग्जाम में काटा-पीटी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो ऐसे में आपको क्या करना है, कोई भी क्वेश्चन आप कर रहे हो जिसमें आप श्योर नहीं हो तो वहाँ पर आपको वो क्वेश्चन पेंसिल से करने हैं। अगर उसका आंसर आ जाता है फिर आप उसको पेन से कॉपी कर सकते हो और जो आपने पेंसिल से किया है उसको आप मिटा सकते हो। सेम ऐसे ही आप आपका जो रफ वर्क है वो भी पेंसिल से कर सकते हो, या फिर रफ वर्क आप कॉपी के पीछे के पेज पे तो कीजिए, बट एंड में उसको आपको काट के आना ज़रूरी है। बट आपको सप्लीमेंट्री नहीं दी जा रही है, 32 पेज की ही कॉपी रहेगी। अगर आपको पेजेस ज़्यादा कंज्यूम होते हैं तो कोशिश कीजिएगा कि पीछे का एक पेज आप ख़राब ना करो। और जिन क्वेश्चन में आपके फिगर्स होते हैं, डायग्राम होते हैं, ज्योमेट्री के क्वेश्चन हो सकते हैं, ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन हो सकते हैं, स्टैटिक्स की जो आप टेबल्स वगैरह बनाओगे, तो यहाँ पर कोशिश कीजिएगा कि पेंसिल का ही यूज़ करें। करने को आप पेन का भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप पेंसिल का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा इंप्रेशन जाएगा। और अब एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्वेश्चन पेपर में जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं उन सभी को आपको अटेम्प्ट करके आना है, क्योंकि यहाँ पर स्टेप्स मार्किंग भी होती है। आपको जितनी भी स्टेप्स आ रही हैं आप उतनी करके आइए, आपको फॉर्मूला आ रहा है आप वो करके आइए, या फिर कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जो कि आउट ऑफ ब्लू प्रिंट आ जाते हैं, तो वहाँ पर भी आपको बोनस नंबर दिए जाएंगे। तो अटेम्प्ट आपको सारे क्वेश्चन करने हैं, छोड़ के कोई भी नहीं आना है। अब देखिए स्टेप्स की बात हम कर ही रहे हैं, तो आपका जो डाउट था कि हमने पूरा क्वेश्चन सही किया है बट हमारा आंसर सही नहीं आया है, तो यहाँ पर आपके कितने नंबर काटे जाएंगे, तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं, आपके आंसर के होते हैं सिर्फ 2 नंबर। अगर आपका 4 या 5 नंबर का क्वेश्चन है तो 2 नंबर आपके आंसर के रहेंगे, बाकी के नंबर रहेंगे आपके स्टेप्स के। तो अगर आपके क्वेश्चन की मेथड सही है, फॉर्मूला सही है, स्टेप सही है, तो वहाँ पर भी आपको मार्क्स दिए जाते हैं।
ऐसा नहीं है कि पाँच नंबर का क्वेश्चन है, आपका सिर्फ आंसर मिस्टेक आ रहा है तो पूरे पाँच नंबर काटे जाएँ। ऐसा सीबीएसई बोर्ड में होता है, बट MP board में ऐसा कुछ नहीं होता है। तो यहाँ पर आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आपका आंसर मिसमैच भी हो रहा है तब भी मार्क्स आपको वहाँ पर दिए जाएंगे, एक या दो नंबर ही काटे जाते हैं आंसर के। तो उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात कर सकते हैं।